तो आप कैसे उस कॉपिरेट स्ट्राइक को अपने चैनल से रिमूफ कर सकते हैं तो फ्रेंज इस वीडियो को लास तक जरूर देखिए थैंक यू तो फ्रेंज सबसे पहली बात यह है कि यह AI Plex Software Limited आखिर है क्या और वाइट इस उन्टाइल तो गिव यू सॉफ्ट कॉपिराइट स्ट्राइट्स तो फ्रेंज यह एक लिस्टेड कंपनी है जो कि बेंगलुरू में इसका है इसका है लिस्टेड कंपनी है और यह एक्चुली थर्ड पार्टी कंपनी है जो कि सर्विस प्रोइडर है और सर्विस प्रोइट करती है अपने क्लाइंस को जो अधर पार्टेट्शं हाउसे यह अधर लेबल्स होते हैं उनको सर्विस प्रोइट करते हैं अबवाउट anti-piracy, anti-theft and illegal activities such as copyright claims in YouTube videos and other online portals इनका काम होता है actually constantly monitor करना आपके वीडियो को YouTube में और उसके दौरान ये पता लगाना कि इनके किसी client का copyrighted content तो आपके वीडियो में use नहीं हुआ है So they constantly monitor the videos in YouTube अगर उनको पता चलता है कि ऐसा कोई भी content है जो anti-pirated है या theft वाला है या किसी तरह का illegal content है तो वो तुरंत आपको copyright strike send करते हैं तो सबसे परला question तो यह उड़ता है कि क्या यह entitled है are they eligible to send you copyright strike तो इसका जवाब यह है friends जी हाँ यह बिल्कुल जो इनके clients होते हैं उनके बिहाफ में आपको copyright strike send करने के लिए बिल्कुल भी बिल्कुल ही eligible होते हैं so whatever copyright strikes you are getting on behalf of AI Plex Software Limited वो कभी भी fake नहीं होते दोसा genuine copyright strikes so friends अगर आपके channel में copyright strike आया है जैसी कि मेरे channel में copyright strike आया था AI Plex Software Limited के तरफ से तो आप उसको कैसे retract करें और कैसे turn out करें यह सबसे पहला copyrighted contents अपने वीडियो में यूज करना बिल्कुल भी बन कर दीजिए जी हां व्यूज के लिए शुरू में मैंने भी कुछ copyrighted contents यूज किया था जो कि मेरे channel में मैंने बिल्कुल भी बन कर दिया है तो व्यूज आये ना आये channel धीरे धीरे ग्लोग ग्लोग हो उपन करने पर आपको नीचे जो description आता है उसमें आपको AI Plex का email id दिखेगा क्योंकि उन्होंने आपको copyright strike दिया है तो उनका email id आपको उसमें visible होगा तो आपको करना यह है आपको उस email id को copy करना है जीमेल पर जाना है और message compose करना है subject रहेगा message का request for retraction of copyright strike from my youtube video और आपको यह message as it is type करना है जो मैं आपको भी बता रहा हूं क्योंकि मैंने भी यह message AI Plex को भेजा था email के थूरू और उसके बाद उन्होंने consider करके मेरे copyright strike को मेरे वीडियो से हटा दिया तो हो सकता है कि शायद आ ऐसा type करना है friends dear sir ma'am I have received a copyright strike in one of my videos on youtube I assure you that I will not use any kind of copyrighted claim in my videos hereafter and I request you to retract or turn down the copyright strike from my channel considering it as a human error on the humanitarian ground so आपको यह message link कर भेजना है उनको और हो सकता है कि वो आपका इस आपकी email को देखें और उसको consider करके आपको copyright strike आपके channel से remove कर दें लेकिन friends ऐसे बहुत सारे लोगों को यह copyright strike भेजते हैं AI Place Software Limited और उनके पास बहुत सारी emails दे ली जाते हैं तो ऐसा भी हो सकता है कि वो आपके email का कोई response ना दे या उसको कोई किसी तरह का तवज्जो ना दे तो ऐसे case में आपको जो second thing करना है वो यह है कि आपके left hand side में video जो होता है उसके left hand side में एक retraction का option आता है तो आप YouTube की through भी directly जाकर अपने videos को retract करने के लिए उनको request भेज सकते हैं retraction जो option है उसमें जाकर इसके चलावा आप Google में भी directly search कर सकते हैं IPlex के contact numbers को telephone directory में just dial जैसे just dial है उसमें भी आप search करके उनकी किसी representative को या form representative को directly contact करकर request भेज सकते हैं अगर इन सब से भी आपको कोई फायदा नहीं होता है friends तो जो next step आप कर सकते हैं वो है filing a dispute लेकिन यह आप तभी करिए जब आप बिलकु सब्सक्राइब सेंट युवा copyright claim तो अगर आप बहुत sure होते हैं अपने videos को लेकर तभी आपको इस option पर जाना चाहिए नहीं तो इसको use करना आपके लिए और problematic भी हो सकता है अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई किसी तरह का help नहीं होता है friends तो एक ही तरीका है वो है तीन महने इंतजार करने का तीन महने के बाद आपका copyright strike जो है करना है अपने videos में क्योंकि तीन copyright strike के बाद आपका चैनल योट्यूब पर्मनेटली डिसेबल यह close कर देता है तो इसलिए put up the original contents, put up real life experiences, real life videos जैसे आप मैं कर रहा हूं अपने चैनल पर और उसको upload कीजिए तो उम्मीद है friends आपको यह video पसंद आया होगा और आपको अगर यह video beneficial लगा आपको किसी तरह का help हुआ इस video से तो इसको like कीजिए और अपने friends को share कीजिए जिनको भी इससे benefit हो सके friends मैंने यह video से इसलिए बनाई है तक इससे मेरी तरह के जो new youtube subscribers, youtube creators होते हैं उनको किसी तरह का help हुआ पाए जो भी इस तरह के problems को face कर रहा है जो मैं का रहा था तो अगर आपको इस तरह यह video पसंद आया तो आप इस channel को subscribe जरूर कीजिए please subscribe my channel we'll put up some more discussions in the coming videos regarding such topics which we new youtubers and other youtubers face so please subscribe the channel and till next video this is Preet saying very very goodbye to you people do take very good care of your health and keep creating new videos thank you so much hello friends good morning this is Preet and if you are watching my channel Preet Vlogs thanks for coming to my channel and please like subscribe and share this video thank you